राम राम भाई सारे ने आज है हमारा साठवां दिन 75 hard coding challenge का और आज हम डॉम में पढ़ेंगे गेट और सेट मेथड के बारे में। डॉम में हम कैसे डेटा डेटा को गेट कर सकते हैं और कैसे डेटा को सेट कर सकते हैं। तो हमने एक नॉर्मल जो लेआउट है वो बना लिया था, हमारे हमने डिज़ाइन कर लिया था अपने HTML के अंदर और CSS उसमें लगा दी थी, स्टाइल टैग में हमने सब कुछ भर दिया था, ठीक है। स्टाइलिंग हमने उसकी लगा दी थी और कैसा वो दिखता है वो भी हमने कल डॉम का जो इंट्रो पढ़ा था उसमें हमने देख लिया था, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा हमने यहाँ पर जो अपने बेसिक लेआउट खोल लिया है, कैसे काम करता है देखिए देखिए हमारा यहाँ पे एक हेडर आ रहा है, नीचे फुटर आ रहा है, यहाँ पे कुछ लिंक्स आ रही है, ये सब जो हमने कल डिजाइन कर लिया था, हमने आपको बता दिया था। इसको कोड भी अगर आपको चाहिए तो आपको कमेंट सेक्शन में और आपकी इसकी लिंक बना के आपको दे दूंगा। मेन जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है डॉम। डॉम में आपको क्या पढ़ना है, गेट और सेट मेथड के बारे में पढ़ना है। ये सब तो आपने बना लिया, ठीक है, HTML का डॉक्यूमेंट। अब डॉम की मदद से हम कैसे एलिमेंट के डेटा को गेट करेंगे और कैसे उसको सेट करेंगे वो हम देखने वाले हैं। तो हमने नीचे स्क्रिप्ट टैग ले रखा है, ठीक है। बाकी जो HTML और CSS है वो आपको समझने की जरूरत नहीं है, वो आप कोड ले लेना, वो आप आराम से समझ सकते हो, क्योंकि आपने जो है अभी तक साठवें दिन तक आ चुके हो। तो basic HTML, basic हमने CSS, उसके भी एडवांस CSS हम पढ़ चुके हैं, उसकी आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पीछे की वीडियोस आप playlist में जाके देख सकते हो। अब हम पढ़ रहे हैं डॉम को, तो यहाँ पर हमने एक वेरिएबल बनाया है एलिमेंट नाम से, उस एलिमेंट नाम के वेरिएबल में हम जो है कुछ डॉम की प्रॉपर्टीज़ को अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, अलग अलग। अब उनको अभी तक मैंने जो है कमेंट आउट कर रहा है। तो यहाँ पर क्या है कि देखिए कुछ मैंने कर रखा है, बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। हम जो है इनको डॉम को पहले गेट कर रहे हैं और फिर उनको सेट करेंगे, आगे करेंगे, ठीक है। आईडी से करेंगे, क्लास से करेंगे, टैग से करेंगे, क्वेरी सेलेक्टर से करेंगे, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो हमने एलिमेंट ले लिया, वेयर एलिमेंट आपका एक वेरिएबल बना लिया आसानी से, ठीक है। उस एलिमेंट आपके वेरिएबल में क्या डालना है, document dot get element by ID, जिसकी आईडी हेडर हो उसको पकड़ो और डॉट इनर टेक्स्ट, उसका इनर टेक्स्ट में जो वैल्यू है उसको निकाल कर दो और उसको कहाँ पर कंसोल में हमने क्या किया, एलिमेंट को शो करा दिया नीचे, ठीक है, कंसोल में। तो हमने तीन लाख का मेनली भी कोड लिखा है। तो जाते हैं ब्राउजर पर, इंस्पेक्ट पर क्लिक करते हैं और कंसोल में देखते हैं कि क्या हमारा जो है आउटपुट आ रहा है। क्या आ रहा है, हेडर में tishant agrawal आ रहा है। हेडर क्या है, टिशांत, हेडर में क्या है हमारे tishant agrawal, तो वही आ रहा है। कहाँ से डेटा ले रहा है ये देखिए, दोबारा समझिए। ये क्या कर रहा है, डॉक्यूमेंट में जा रहा है, क्या कर रहे हैं, dot get element by ID, इसका एक काम होता है, फंक्शन होता है, उसमें क्या करता है कि हम उसको उसको एक आईडी दे देते हैं, फिर उस आईडी के डॉट लगा के क्या करें, डॉट इनर टेक्स्ट, इस आईडी के अंदर जो टेक्स्ट पड़ा हुआ उसको निकाल के दो। पहले जाएगा आईडी में, आईडी में जाएगा, आई ढूंढेगा, ये रही आईडी, हेडर नाम की आईडी ये रही, उसके अंदर क्या इनर टेक्स्ट क्या है, टेक्स्ट क्या है, tishant agrawal, तो वो जो है इसने हमको निकाल के कंसोल में इसने हमको प्रिंट करा दिया है। ये होता है डॉट इनर टेक्स्ट। डॉम में एक मेथड होता है इनर टेक्स्ट, किसी भी टेक्स्ट को निकालने के लिए, ठीक है। फिर ऐसे हम क्या कर रहे हैं, कंटेंट जिसकी आईडी है उसका इनर टेक्स्ट क्या है उसको निकाल कर दो, उसकी आईडी क्या है, ये जो पूरा कंटेंट है ये सब आ चुका है, कंटेंट जिसकी भी आईडी दे रखी है वो सारा सारा कंटेंट जो है हमारे यहाँ पर कंसोल में शो कर चुका है, ठीक है। ऐसे ही होता है इनर HTML, ठीक है। इनर HTML content का अब ये क्या है, इनर HTML निकाल के दो, तो इनर HTML देखिए पूरा का पूरा इसने जो है इनर HTML निकाल के दिया।
HTML में क्या कर रहा है, ये एच टू जो टैक्स है ना, देखिए पहले कॉन्टैक्ट इस आईडी जिसकी वो देखिए, कंटेंट है अपनी आईडी, ये देखिए ये रही अपनी कंटेंट आईडी, ठीक है। तो कंटेंट आईडी के अंदर HTML क्या क्या है, पूरा HTML निकाल के दे रहा है, एच टू भी देगा, इमेज भी देगा, पैराग्राफ भी देगा, यू एल भी देगा। जहाँ तक कंटेंट खत्म हो रहा है वहाँ तक कंटेंट ख़त्म खत्म हो रहा है, ये कंटेंट यहाँ तक खत्म हो रहा है, ये पूरा कंटेंट का साइड है, ठीक है। साइड बार से पहले पहले तक यहाँ तक जो है पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये कंटेंट है। तो ये पूरा पूरा उसने हमको निकाल के दे दिया है। इसमें हमारे जो टैक्स भी इंक्लूडेड है। इनर टेक्स्ट में क्या होगा, सिर्फ टेक्स्ट जाएगा, लेकिन इनर HTML में क्या होगा, जो हमारे एच टू टैग है, इमेज टैग है, पी टैग है, वो भी हमको यहाँ पर शो कराएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है इनर HTML का यूज़ करके डेटा को ले सकते हैं। ऐसी हेडर का जो है उसको भी लेना चाहे तो हेडर की आईडी का क्या है, एच वन है बस। एच वन के अंदर क्या है, सिर्फ एक tishant agrawal नाम का जो है एक हमारा एच वन टैग है, उसमें डेटा डाल रखा है tishant agrawal. तो ऐसे ही जो है हम डेटा को निकाल सकते हैं। फिर उसके बाद है एक और है, देखते हैं इसको, देखते हैं इसमें क्या कह रहे हैं, हेडर आईडी में जाओ, ठीक है, गेट एलिमेंट आईडी हेडर में जाओ, डॉट गेट एट्रीब्यूट। अब एट्रीब्यूट को भी गेट करो जिसका, जिसकी एट्रीब्यूट क्लास हो। इसको देखते हैं इसमें क्या है, इसमें क्या है नल, इसमें क्या है नल, क्योंकि हमारा कोई भी एट्रीब्यूट है नहीं, क्लास नाम का कोई भी एट्रीब्यूट नहीं है, ठीक है। फिर हम क्या है दोबारा से एट इधर जाओ, गेट एट्रीब्यूट में जाओ, स्टाइल को देखो, स्टाइल आपकी कोई क्लास है तो ठीक है, वो भी नहीं है, नल है, ठीक है। इन सभी को देखते हैं, इनमें कुछ लगी हो तो वैल्यू हमारे मेरे हिसाब से इनमें कुछ वैल्यू लगी हुई नहीं है, ठीक है। स्टाइल टैग लगा हुआ है, अनकॉट टाइप एरर है, डॉक्यूमेंट is null, ठीक है, समझ गया। अभी हमने गेट एट्रीब्यूट में हेडर के अंदर जो है कोई भी डेटा नहीं डाल रखा है जिसमें गेट एट्रीब्यूट हो। एट्रीब्यूट क्या होते हैं, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे कि ये जो है विड्थ जो है, क्लास जो है और ऑल्ट जो है, ये इमेज की क्या है, एट्रीब्यूट्स है अलग से, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, कुछ और इसमें करने की कोशिश करते हैं जिसकी आईडी कंटेंट हो, ऐसा करते हैं इधर कंटेंट करते हैं, हेडर की जगह क्या करते हैं और कंटेंट करने की कोशिश करते हैं। हम्म, कभी कई बार जो है सारा कुछ जो है हम प्रिपेयर नहीं कर सकते, कभी कभी जो है तुरंत तुरंत हमको कुछ जब वीडियो बना रहा होता हूँ तभी हमको कुछ निकालना पड़ता है। तो देखते हैं यहाँ पर भी जो है कुछ अभी डेटा नहीं आया है, ऐसा करते हैं सब जगह इसको चेंज करके देखता हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया है, कॉन्टेंट नाम के जो आईडी थे कॉन्टेंट, उसको क्या किया है, क्लास दे दिया है, एक क्लास दे दिया, उसमें क्या लिख दिया क्लास में, क्लास ऑफ टिशांत, ठीक है, ये लिख दिया मैंने, एक क्लास बना दी, क्लास हमने CSS में पढ़ चुकी क्लास के बनाते हैं, ठीक है। अब हम क्या कह रहे हैं कि गेट एलिमेंट बाय आईडी में जाओ, कॉन्टेंट में जाओ और डॉट गेट एट्रीब्यूट, जिसका एट्रीब्यूट क्लास हो ना उसको पकड़ के लाओ, उसका जो डेटा है उसको शो कराओ, जो एट्रीब्यूट जो क्लास हो ना उसको पकड़ के उसका डेटा शो कराओ। क्लास नाम के एट्रीब्यूट में क्या डेटा है वो कंसोल में शो कराओ। तो उसने क्या दिखा दिया, क्लास नाम के एट्रीब्यूट में क्या डेटा है, क्लास ऑफ टिशांत, ठीक है। तो कोई भी एट्रीब्यूट अगर आपको गेट करना हो, ठीक है, तो आप जो यहाँ पर उस एट्रीब्यूट का नाम लिखोगे और वो जो है इसका डेटा आपके सामने निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी हम गेट एट्रीब्यूट है, इनके अलग अलग एट्रीब्यूट को निकाल सकते हो। गेट एट्रीब्यूट नोड है, ठीक है, नोड एक छोटी और उससे भी नीचे की वैल्यू होती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं, इसको देखते हैं dot attributes dot attributes one को dot attributes two dot name को निकालते हैं। यहाँ पर देखते हैं, इसको निकाल के देखते हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखिए गेट एलिमेंट बाय आईडी में जाओ हेडर और उसके जो एट्रीब्यूट्स है उसको निकाल के दो। ये क्या कह रहा है यहाँ पर देखिए, उसका एक ही एट्रीब्यूट है, उसके एट्रीब्यूट के क्या है, आईडी हेडर दे रखी है हमने उसको, ठीक है। क्या है, एक जीरो पे क्या आईडी हेडर है, आईडी पे क्या आईडी हेडर है और लेंथ वन है। ये कह रहा है कितने एट्रीब्यूट्स है उसको निकाल के दो। हेडर नाम की जो है आईडी उस पर कितने एट्रीब्यूट्स है, उस पर एक ही एट्रीब्यूट है आईडी हेडर करके, ठीक है। एक और लगा देंगे, जैसे इसको क्लास और दे देंगे, ऐसे करते हैं, एक और इसको एट्रीब्यूट दे देते हैं, कौन सा दे देते हैं, इसको एक एट्रीब्यूट और दे देते हैं यहाँ पे, ये लिखिए टिशांत नाम का, सॉरी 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 सॉरी, हाँ हेडर नाम का दोबारा से एक और एट्रीब्यूट दे दिया, ठीक है। तो अब देखते हैं, अब देखिए दो आ रहे हैं, क्लास हेडर नाम का भी एक एट्रीब्यूट आ रहा है और आईडी नाम का हेडर का एक एट्रीब्यूट आ रहा है। तो इससे हमको पता चल गया कि जो है एट्रीब्यूट अगर आपको निकालने हो तो आप निकाल सकते हो। अगर आपको सिर्फ एक ही एट्रीब्यूट निकालना हो, फर्स्ट इंडेक्स का एट्रीब्यूट निकालना हो तो वो सिर्फ हेडर का आ जाएगा, ठीक है। फर्स्ट इंडेक्स आ गया, इंडेक्स हम पढ़ चुके हैं। एट्रीब्यूट्स के बाद हमने बैक बैक में वन क्यों डाला है, फर्स्ट इंडेक्स का जो है यानी कि जीरो के बाद वन जो इंडेक्स आता है उसका सेकंड वाला निकाल के दो, ऐसी जो है इसका टू का नेम निकाल के दो, इन सब का जो खुद करके दे सकते हो, ठीक है। ये हो गया हमारा गेट मेथड। अब आते हैं सेट मेथड, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब देखिए असली काम। अब तक हम डेटा को सिर्फ गेट कर रहे थे कि निकाल के दो डेटा को, जो डेटा है और उसको सेट भी करो, उसको चेंज भी करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करें, document dot get element by D, header में जाओ, हेडर में dot inner S inner H T M L में क्या प्रिंट कर दो, हेडर के इनर HTML में अभी क्या है प्रिंट, इनर के अभी तक प्रिंट क्या था, अभी तक देखिए दोबारा से करते हैं इसको, अभी तक क्या प्रिंट था, अभी तक क्या प्रिंट है, tishant agrawal प्रिंट था अभी तक, ठीक है, tishant agrawal प्रिंट था। लेकिन जब हमने क्या किया, इनर HTML में गए, हेडर की इनर HTML में गए, उसमें क्या लिख दिया हमने, अब चेंज कर दो उसको, हमने डबल कोट्स लिए, उसमें क्या करिए, एच वन टैग में क्या लिख दो, वाओ लिख दो, ठीक है, वाओ यू आर अमेजिंग, ये कुछ भी लिख सकते हैं हम, जो भी लिखेंगे वहाँ पर जो एच वन टैग में हमारा शो कर जाएगा। तो वो जो है हमने यहाँ पर चेंज कर दिया। हमने JavaScript के माध्यम से यहाँ पर HTML में चेंजेस किए हैं। ये ये पावर है डॉम की। ये आप समझिए कि डॉम के माध्यम से हमने बिना HTML का यूज़ किए, बिना HTML के कोड को चेंज किए, हमने बस एस JavaScript में कुछ कोड लिखा, उसकी आईडी को पकड़ा, इनर HTML में गए, उसके कुछ कुछ कोड को हमने चेंज कर दिया है, ठीक है। ये होता है डॉम की पावर। अब हम क्या दोबारा क्या कर रहे हैं, अब हेडर में जा रहे हैं दोबारा से, अब सेट कर रहे हैं एट्रीब्यूट को, एक एट्रीब्यूट बना रहे हैं, ठीक है। अब हम अब तक एट्रीब्यूट को गेट कर रहे थे, अब सेट करेंगे, ठीक है। हम हेडर में जाओ, सेट एट्रीब्यूट करो, क्या सेट करो, स्टाइल नाम का एक एट्रीब्यूट बनाओ, ठीक है, स्टाइल नाम बनाओ और उनको क्या प्रॉपर्टीज देनी है वो भी हम डिफाइन कर देंगे, कॉमा लगा के बॉर्डर दे दो टेन पिक्सल डॉटेड येलो, ठीक है, ये दे दो। अब देख लीजिए अब क्या आ गया, हेडर में गया वो, उसने स्टाइल नाम का एट्रीब्यूट लगाया, यानी CSS लगा दी और स्टाइल में लगा दिया बॉर्डर बना दो दस पिक्सल का, जो कि डॉटेड हो और येलो हो, ठीक है। इसको अगर यहाँ से कलर भी चेंज करना चाहें, ब्लैक करना चाहें, वाइट करना चाहें, इसका कर देते हैं ब्लैक, ठीक है। तो ब्लैक नाम का हमारा जो है ब्लैक कलर का हमारा बॉर्डर आ चुका है। ये हमने क्या किया है, ना CSS में गए ना HTML में गए, हमने सिर्फ JavaScript के माध्यम से जो है हमने HTML और CSS में दोनों में चेंज कर दिए हैं, एक एट्रीब्यूट हमने लगा दिया है, ठीक है। ऐसे ही हम जो है एट्रीब्यूट वन की डॉट वैल्यू को क्या करना चाहते हैं, एक्स वाई जी करना चाहते हैं, तो वो भी हम यहाँ पे कर सकते हैं। एट्रीब्यूट वन की जो वैल्यू है वो एक्स वाई जी हो चुकी है।
एट्रीब्यूट जो इसने वन लगाया है उसकी जो वैल्यू है क्लास नाम की वो क्या हो चुकी है, एक्स वाई जी, यानी यानी कि कौन सा, देखिए हेडर नाम में क्या है, पहली जीरो वन जीरो इंडेक्स पे आईडी हेडर है, वन इंडेक्स पे क्या है, हेडर है क्लास, ठीक है। लेकिन अब हमने क्या किया दिया, JavaScript से एट्रीब्यूट वन की जो वैल्यू है उसको क्या कर दिया, क्लास से क्या कर दिया, हेडर से उसको एक्स वाई जी में ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है। इस तरह से जो है हम चेंजेस कर सकते हैं। फिर अगर हम एट्रीब्यूट को हटाना चाहें, जैसे अभी हमने जो है एट्रीब्यूट सेट एट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है, स्टाइल नाम का एट्रीब्यूट हमने लगा दिया, ठीक है, ये लगा दिया, लग रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं, इस एलिमेंट को हटाना चाहते हैं, रिमूव एट्रीब्यूट करना चाहते हैं, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, डॉट रिमूव एट्रीब्यूट, हेडर में जाओ, रिमूव कर दो एट्रीब्यूट को, स्टाइल नाम के एट्रीब्यूट को रिमूव कर दो। अब क्या करेगा, ये स्टाइल नाम के एट्रीब्यूट को ऐसे रिमूव कर देगा, तो हमारे जो बॉर्डर है वो स्टाइल नाम का एट्रीब्यूट हट चुका है, तो बॉर्डर भी हमारा जा चुका है। इस तरह से ये काम करता है। हेडर में जाओ, क्लास नाम के जो एट्रीब्यूट है उसको रिमूव कर दो, तो क्लास नाम का इसने जो एट्रीब्यूट है वो भी रिमूव कर दिया है। तो इस तरह से जो है हम डॉम के माध्यम से डेटा को गेट कर सकते हैं और सेट कर सकते हैं JavaScript के अंदर। दोस्तों JavaScript की ये पावर है कि हम डॉम के माध्यम से जो है HTML को डेटा को चेंज कर सकते हैं, उससे हम डेटा को ले सकते हैं और उसको डेटा को दे सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैंने आपको काफ़ी सिंपल शब्दों में, काफ़ी आसान भाषा में आपको डॉम समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। डॉम की अभी और वीडियोस आने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे आपसे अगली अगली वीडियो में।